हेलो दोस्तों, welcome to Accounts Masterji. आज का जो हमारा टॉपिक है डिस्कशन के लिए वो Class11th ICSE और Class12th CBSE दोनों के लिए रेलेवेंट है। हम बात करेंगे आज NPO के बारे में, NPO के financial statement that is NPO के फाइनल अकाउंट्स के बारे में। अगर आप CBSE में हैं तो ये आपका चैप्टर नंबर 1 है Class12th में, और अगर आप Class11th ICSE में हैं तो ये आपका चैप्टर नंबर 23 है। तो सबसे पहले NPO का हम फुल फॉर्म देखते हैं। NPO का फुल फॉर्म होता क्या है? Not For Profit Organisation, that is एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन जिसका ऑब्जेक्टिव नहीं है प्रॉफिट अर्न करना, इसी को हम NPO कहते हैं। NPO का एक दूसरा नाम भी होता है Nontradingconcern। Trading concern हम उनको कहते हैं जिनका ऑब्जेक्टिव प्रॉफिट कमाना होता है, और नॉन ट्रेडिंग कंसर्न हम उनको कहते हैं जिनका ऑब्जेक्टिव प्रॉफिट कमाना नहीं होता है। तो सर अगर NPO का ऑब्जेक्टिव नहीं है प्रॉफिट कमाना तो फिर NPO का ऑब्जेक्टिव है क्या? तो दोस्तों NPO का ऑब्जेक्टिव है सर्विस प्रोवाइड करना, भलाई करना सोसाइटी की एट लार्ज या फिर अपने मेंबर्स की। सर इसका कोई आप एग्जांपल दे सकते हैं, जैसे कि आपकी रिलायंस फाउंडेशन है, ये भी इंडिया में एक आपका NPO है। ये क्या करता है, इसका एक काम ये भी है कि जो पुअर बच्चे हैं उनकी एजुकेशंस के लिए, एजुकेशन के लिए ये फंड्स प्रोवाइड करते हैं। तो यहाँ पर जितने भी पुअर बच्चे हैं सोसाइटी में उनके लिए रिलायंस फाउंडेशन जो है फंड्स अरेंज करता है उनके एजुकेशन के लिए। दैट इज़ रिलायंस फाउंडेशन जो है सोसाइटी एट लार्ज को सर्विस दे रहा है, एक सामाजिक काम कर रहा है, लोगों के भले के लिए काम कर रहा है, तो ये आपका NPO होगा। इसके अलावा NPO सर्व कर सकता है ओनली एंड ओनली अपने मेंबर्स को भी, और इसका एग्जाम्पल होता है लाइक क्लब्स। तो जो क्लब्स होते हैं वो ओनली एंड ओनली अपने मेंबर्स को सर्विस प्रोवाइड करते हैं, आउटसाइडर को सर्विस प्रोवाइड नहीं करते हैं। पर क्लब का भी ऑब्जेक्टिव यही होता है कि उनको प्रॉफिट नहीं कमाना है। सर NPO के और एग्जाम्पल्स क्या हो सकते हैं? जितने भी आपके स्कूल्स हैं, कॉलेजेस हैं, जितने भी आपके मैक्सिमम टेम्पल्स हैं, हॉस्पिटल्स हैं, ये सब आपके NPO में कवर होते हैं, ये सब यही कहते हैं कि इनका ऑब्जेक्टिव प्रॉफिट कमाना नहीं है, इनका ऑब्जेक्टिव सोसाइटी के लिए अच्छा काम करना है, सोसाइटी के भले के लिए काम करना है, अपने मेंबर्स के लिए भले के लिए काम करना है। सर आप कह रहे हैं कि स्कूल NPO है, दैट इज़ स्कूल का ऑब्जेक्टिव नहीं है प्रॉफिट कमाना, पर स्कूल तो हमसे फीस लेता है। बिल्कुल स्कूल आपसे फीस लेता है, पर स्कूल ये कहता है कि उस फीस का इस्तेमाल वो ओनली बच्चों को एजुकेशन प्रोवाइड करने के लिए, बच्चों को एक्स्ट्रा फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करने के लिए यूज़ करता है, ना कि प्रॉफिट कमाने के लिए यूज़ करता है। तो सर फिर दूसरा क्वेश्चन ये अराइज होता है कि क्या NPO प्रॉफिट अर्न करता है कि नहीं करता है? एक्चुअल में आप कह रहे हैं कि उनका ऑब्जेक्टिव नहीं है प्रॉफिट अर्न करना, पर क्या रियल लाइफ में NPO जो है वो प्रॉफिट अर्न करता है? तो आंसर है यस, NPO प्रॉफिट तो अर्न करता है, पर इस प्रॉफिट को वो डिस्ट्रीब्यूट नहीं करता। They don't distribute this profit to their members. जो दूसरी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन होती है जैसे कि सोल प्रोप्राइटर, वहाँ पर प्रॉफिट हुआ तो प्रोप्राइटर का हो गया, पार्टनरशिप फर्म को प्रॉफिट हुआ तो पार्टनर को बांट दिया जाता है, कंपनी में अगर प्रॉफिट होता है तो डिविडेंड के रूप में शेयर होल्डर को बांट दिया जाता है। पर अगर NPO को प्रॉफिट होता है तो NPO सबसे पहले इस प्रॉफिट को किसी को भी नहीं बांटती है। अगर NPO भी प्रॉफिट बांटना चालू कर दे अपने मेंबर्स को, अपने ट्रस्टीज़ को, तो फिर NPO NPO ही नहीं रह जाएगी, वो प्रॉफिट ऑब्जेक्टिव वाली बिजनेस कंसर्न बन जाएगी। तो सर फिर इस प्रॉफिट का क्या होता है? तो ये प्रॉफिट NPO यूटिलाइज करती है for the objective for which it is set up. तो जिस भी ऑब्जेक्टिव के लिए आपकी NPO बनी है उस ऑब्जेक्टिव के लिए NPO अपने प्रॉफिट का यूटिलाइजेशन करती है। जैसे कि NPO बनती है नॉर्मली किन किन और चीज़ों के लिए, प्रमोशन के लिए। किस चीज़ का promotion? Promotion of culture, education, science, arts, health, religion, sports, charity करने के लिए भी आपकी NPO क्रिएट होती है।
सर, जब NPO प्रॉफिट नहीं कमाती है, प्रॉफिट अपने मेंबर्स को बांटती नहीं है, तो NPO के पास पैसे कहाँ से आते हैं? सोर्स ऑफ फंड क्या है NPO का? तो NPO के पास पैसे आते हैं डोनेशंस के रूप में, जो NPO को कोई भी दे सकता है, गवर्नमेंट ग्रांट्स के रूप में, गवर्नमेंट ग्रांट्स के रूप में। जो NPO के मेंबर्स होते हैं वो मेंबरशिप फीस पे करते हैं NPO को, वहाँ से इनको पैसे मिलते हैं। एंट्रांस फीस भी कह सकते हैं आप इसको। एडमिशन के टाइम पे NPO में वो एंट्रांस फीस पे करते हैं। मेंबरशिप फीस अगर एक साथ ले ली जाए पूरी लाइफ के लिए तो उसको लाइफ मेंबरशिप फीस कहते हैं, वो भी NPO कलेक्ट करता है अपने मेंबर से। NPO अपने मेंबर से सब्सक्रिप्शन के भी पैसे लेता है। सब्सक्रिप्शन मतलब यहाँ पर क्या होगा, मेंबर्स अपनी मेंबरशिप को जारी रखने के लिए, अलाइव रखने के लिए NPO को पैसा देते हैं। इसके अलावा NPO को बाहर से लोन मिल सकता है। और भी बहुत सारे सोर्स ऑफ इनकम होते हैं जो इस चैप्टर में हम आगे डिस्कस करेंगे। ठीक है सर। सर NPO एक बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन है, तो क्या ये अकाउंट्स प्रिपेयर करते हैं? तो आंसर है यस, ये अकाउंट्स प्रिपेयर करते हैं। सर क्या NPO फाइनल अकाउंट्स प्रिपेयर करता है? क्योंकि NPO प्रॉफिट तो कमा नहीं रहा है, तो फाइनल अकाउंट में net profit net net loss निकाल कर क्या करेगा? तो ऐसा नहीं है, NPO को फाइनल अकाउंट्स प्रिपेयर करना पड़ता है क्योंकि उनको ये फाइनल अकाउंट्स अपने मेंबर्स को देना होगा और लीगल रिक्वायरमेंट भी होती है कि NPO को फाइनल अकाउंट्स बनाने पड़ेंगे। मेंबर्स को क्यों देना है? क्योंकि मेंबर्स NPO को डोनेशन देते हैं, सब्सक्रिप्शन देते हैं, मेंबरशिप फीस देते हैं, तो मेंबर्स का जानने का ये पूरा राइट है कि वो जो पैसे NPO को दे रहे हैं, NPO क्या उसका प्रॉपर यूटिलाइजेशन कर रहा है। इसलिए NPO भी जो है आपका फाइनल अकाउंट्स प्रिपेयर करता है। सर NPO के टाइप्स क्या होते हैं फाइनल अकाउंट्स के, क्या क्या वो एक्चुअल में फाइनल अकाउंट्स में प्रिपेयर करता है? तो जो आपका NPO है ये सबसे पहला अकाउंट बनाता है रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट।
ये अकाउंट कुछ नहीं है, सिंपली कहें तो cash account plus bank account का कॉम्बिनेशन है। तो NPO ट्रेडिंग अकाउंट नहीं बनाता क्योंकि NPO को ग्रॉस प्रॉफिट ग्रॉस लॉस निकालना नहीं है। NPO receipt and payment account बनाता है, ये इसका पहला फाइनल अकाउंट्स है। दूसरा आपका NPO प्रिपेयर करता है इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट। जिस तरह से एक ट्रेडिंग कंसर्न, प्रॉफिट मोटिव वाली concern, profit and loss account बनाते हैं टू नो कि net profit net loss during an accounting year कितना हुआ है, ठीक उसी तरह से आपकी NPO profit and loss account की जगह इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट बनाती है। इसमें ये दिखाती है कि साल भर में इनको एक्टिविटीज़ जो भी इन्होंने कैरी ऑन करी उससे इनको प्रॉफिट कितना हुआ, पर इस प्रॉफिट को NPO प्रॉफिट कहने की जगह सरप्लस कहता है, क्योंकि NPO का ऑब्जेक्टिव नहीं है कि वो प्रॉफिट के लिए फॉर्म हुआ है। सिमिलरली अगर NPO को लॉस हो जाता है उसकी एक्टिविटीज से, तो वो लॉस वर्ड यूज़ करने की जगह डेफिसिट वर्ड यूज़ करता है। तो ये हो गया आपका NPO का दूसरा फाइनल अकाउंट्स जो वो बनाता है। और एट दी एंड आपका NPO बनाता है बैलेंस शीट, क्योंकि NPO के पास भी बहुत सारी एसेट्स होती हैं, लाइबिलिटीज़ होते हैं। कैपिटल जो NPO का होता है उसको हम कैपिटल फंड बोलते हैं, कॉर्पस फंड बोलते हैं, जनरल फंड बोलते हैं। तो NPO को भी अपने एसेट और लाइबिलिटीज़ दिखानी होती है ईयर एंड में। तो ये तीन जो है आपके NPO के फाइनल अकाउंट्स हैं। सर NPO का लीगल स्टेटस क्या होता है? क्या NPO और उसके मेंबर्स या ट्रस्टीज या ओनर्स जो भी कहें, क्या वो सेम होता है? तो पहली बात तो NPO का कोई ओनर नहीं होता है, NPO का कोई मालिक नहीं होता है, भले उन्होंने ही NPO को क्रिएट क्यों ना किया हो। NPO जो है एक सेपरेट लीगल एंटिटी है जो कि अपने मेंबर्स और ट्रस्टी से टोटली अलग हैं। सर NPO किस फॉर्म में इंडिया में काम करता है? तो आपके मैक्सिमम जो NPO हैं वो काम करते हैं या तो एक ट्रस्ट के रूप में, जैसे कि हम सुनते हैं रिलीजियस एंड चैरिटेबल ट्रस्ट, या फिर सोसाइटीज़ के रूप में भी आपका जो है NPO काम करता है, या फिर सेक्शन 8 है कंपनी एक्ट 2013 का, उसमें भी प्रोविज़न है कि आप एक ऐसी कंपनी फॉर्म कर सकते हैं जिसका ऑब्जेक्टिव प्रॉफिट कमाना नहीं है।
तो मोस्टली जो आपके NPO हैं वो इन तीन लीगल फॉर्म में अपना काम कैरी ऑन करते हैं। तो यहाँ तक की बातें थी NPO के बारे में जो आज हमने डिस्कस की। अगले वीडियो में हम बात करेंगे रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट की। उसके बाद हम बात करेंगे और भी बहुत सारे टॉपिक्स हैं आपके इस चैप्टर में, लाइक फंड बेस्ड अकाउंटिंग क्या होती है, इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट कैसे प्रिपेयर किए जाते हैं और ट्रीटमेंट क्या होता है, कुछ स्पेशल आइटम्स होते हैं आपके NPO में, उन सब के। तो वन बाय वन हम उन सभी टॉपिक को डिस्कस करेंगे और उसके लिए मैं आपके लिए शॉर्ट वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। आज के वीडियो का ऑब्जेक्टिव था कि आपको NPO के बारे में सारी बातें पता चल जाए, जिससे कि आपका एक कंसेप्ट बैठे बैठे कि NPO होता क्या है। तो ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care and thanks for watching.